Study I Q I S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों, study iq देख रहे हैं आप और मैं हूं Varun jauhari। जय हिंद, जय भारत। बहुत दिनों से हमारे कमेंट सेक्शन में आपकी एक डिमांड आ रही थी एक टॉपिक को लेकर कि lucky bisht के ऊपर एक वीडियो बनाइए। आज आपकी इसी डिमांड को मद्देनज़र रखते हुए ये वीडियो आपके लिए हाजिर है और यकीन मानिए इस वीडियो में आपको सबसे ज़्यादा डिटेल इन्फॉर्मेशन जो भी अभी तक अवेलेबल है, ऐसी सबसे ज़्यादा डिटेल इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है। इनसाइड इन्फॉर्मेशन के साथ में आज ये आपके लिए वीडियो लेकर हम हाजिर हुए हैं। तो दोस्तों, lucky bisht ये जो नाम है, कई सारे नाम हैं अलग अलग, Lucky Bisht, Lucky Commando, agent Lima, Lakshman Singh Bisht, नाम कई सारे हैं, लेकिन असलियत में नाम क्या है ये भी एक बड़ी मिस्ट्री बना हुआ है। नाम कई सारे हैं तो काम भी कई सारे हैं। lucky bisht ने अपने करियर में एनएसजी कमांडो के तौर पर सर्व किया है, स्पेशल फोर्सेज में रहे हैं, अलग अलग मिशंस पर उनका जाना हुआ है। और कुछ लोग तो ये भी कहते हैं, और ये इस बात के पुख्ता सबूत भी मिलते हैं सामने कई बार, कि खुफिया एजेंसीज़ के लिए भी lucky bisht ने काम किया है। यहाँ पे ये सारी चीज़ें अलग अलग काम यहाँ पे सामने आते हैं, लेकिन एक सडनली ऐसा वाक़या सामने आता है जिससे पूरी दुनिया की नज़र यहाँ पे इस नाम के ऊपर आके जम गई थी। ये वाक़या था कि उत्तराखंड की स्टेट में, उत्तराखंड के अंदर दो टॉप गैंगस्टर्स उत्तराखंड स्टेट के, उन दोनों का एक ही दिन एक ही जगह पे और एक ही गोली से मर्डर हो जाता है। दो लोगों का एक ही गोली से मर्डर कर दिया जाता है और इसमें नाम आता है यहाँ पे एजेंट लीमा का, यानी कि lucky bisht का। तो आखिर ये पूरा केस क्या था, क्या ये भी किसी मिशन का पार्ट था या फिर किसी और तरीके से इसको किया गया था? सब कुछ आज आपको इस वीडियो में पता चलने वाला है। इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, कई सारी बातें आप यहाँ से सीख कर भी जाने वाले हैं। जो हमारा यूथ है उसके लिए भी ये वीडियो देखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ज़रूरी है। तो अंत में बात करेंगे आपकी बाकी क्वेरीज की। चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। तो दोस्तों शुरुआत करते हैं। देखिए, साल 1988, 1 जून का वो दिन था जब उत्तराखंड के गंगोली हाट के बुंगली गांव में प्रेम सिंह जी और मोहिनी देवी जी के यहाँ जन्म होता है लक्ष-, lucky bisht का। नाम रखा गया लक्ष्मण सिंह और घर का नाम रखा गया लकी। तो ये जो लक्ष्मण सिंह थे, lucky bisht थे, इनके पिताजी जो थे उस समय पे हवलदार थे इंडियन आर्मी के अंदर, बाद में जेसीओ की रैंक से रिटायर हुए। और ग्रैंडफादर जो थे, उनके जो दादाजी थे, वो 1971 की वॉर में भारत पाकिस्तान की जो लड़ाई हुई थी उसमें वीरगति को प्राप्त हुए थे। भारत के लिए उन्होंने अपना बलिदान दिया था। तो ये पूरी जो फैमिली थी वो सोल्जर्स की फैमिली थी। लकी को 6 साल की उम्र में जयपुर भेज दिया जाता है पढ़ाई के लिए अपनी बुआ के यहाँ। अब बुआ के यहाँ गए, जो फूफा जी थे वो भी उनके आर्मी में ही थे वहाँ पे उस समय। बुआ के यहाँ चले जाते हैं जयपुर और यहाँ पे करीबन फिफ्थ क्लास तक की जो उनकी पढ़ाई हुई थी वो ब्राइट्स बर्ड पब्लिक स्कूल में यहाँ पे जयपुर के अंदर होती है। ब्राइट बर्ड्स स्कूल ये जयपुर के अंदर पढ़ाई हुई। इसके बाद केवी को ज्वाइन किया, केंद्रीय विद्यालय को ज्वाइन कर लेते हैं। सिक्स क्लास से करीबन लेके आपके इलेवेंथ क्लास तक ये केवी में यहाँ पे रहते हैं। इसी दौरान दोस्तों ये इंसिडेंट हुआ था जब पहली बार इंटेलिजेंस एजेंसीज़ के बारे में lucky bisht को पता चला।
किस तरह से पता चलता है कि टेंथ क्लास में जब ये थे तो केवी में ही, केवी की तरफ से जो बारमेरा में, आ, बारमेरा में राजस्थान के अंदर उत्तरलई एयरफोर्स स्टेशन है, वहाँ पे स्टूडेंट्स को ले जाया जाता है एयरफोर्स के बारे में बताने के लिए, इन्फॉर्मेशन देने के लिए। तो वहाँ पे इनको ले जाया जाता है। अब ये जो उत्तरलई एयरफोर्स स्टेशन था, यहाँ पे जब ले जाया गया तो इन लोगों ने पूरा यहाँ पे देखा, जो जिसमें लकी भी शामिल थे उन बच्चों के अंदर। वापस आने के बाद अपने पिता से बत-, पिता को जब ये बता रहे थे कि आज हम यहाँ पे गए थे और इस तरह से चीज़ें वहाँ पे थीं, उस समय पर पिता ने कहा कि हाँ बिल्कुल, वो एक बहुत ही सेंसिटिव एरिया है और साथ ही साथ में वहाँ पे इंटेलिजेंस की निगाहों में वो रहता है, इंटेलिजेंस के लोग वहाँ पे अक्सर आते जाते हैं। तो ये जब चीज़ इन्होंने यहाँ से सुनी तो उन्होंने कहा इंटेलिजेंस के लोग कौ-, इंटेलिजेंस का क्या मतलब होता है, और मुझे तो वहाँ पे कोई इंटेलिजेंस के लोग मिले नहीं। तो उन्होंने कहा पिता ने इनसे कि कभी दिखते नहीं हैं ये जो लोग हैं, वो कभी दिखते नहीं हैं, लेकिन किसी भी ट्रबल को देश के ऊपर आने से रोकने के लिए यही लोग हमेशा जिम्मेदार होते हैं। वो कभी भी देश के ऊपर कोई आँच नहीं आने देते हैं, और अगर उनके इनपुट सही हों तो देश में कभी वॉर हो ही ना, कभी भी वॉर होगी ही नहीं अगर इंटेलिजेंस के इनपुट सही हो तो। ये जो बात थी लकी के एक तरह से दिमाग में बस चुकी थी। ये पहली बार था जब उन्होंने खुफिया एजेंसीज़ के बारे में या यूँ कहें कि इंटेलिजेंस एजेंसीज़ के बारे में सुना था, पता चला था, लेकिन ये इकलौता इंसिडेंट नहीं था। इसके बाद बहुत ही जल्दी एक और इंसिडेंट ऐसा होने वाला था जब lucky bisht को ये नाम इंटेलिजेंस एजेंसी ये दोबारा सुनाई देने वाला था, उनके कानों में पड़ने वाला था। एक साल यहाँ से निकलता है, ये करीबन 2002 की बात है जो हमने आपको बताया है, और इसके बाद अगला साल आता है 2003। 2003 में ही जयपुर के ही के वी वन में शिफ्ट हो जाते हैं, एडमिशन ले लेते हैं के वी वन में, केंद्रीय विद्यालय वन में। और यहाँ जो इलेवेंथ क्लास में जब ये lucky bisht पढ़ रहे थे यहाँ पे, इसी से बताया जाता है कि कुछ ही महीनों के बाद में उनके, क्योंकि अंदर हमेशा से ही था कि फोर्सेज में सर्व करना है, देश के लिए काम करना है, ये यहाँ से इंडियन आर्मी की भर्ती जो निकली थी वहाँ पे अपना एडमिशन एक तरह से कर लेते हैं, वहाँ पे अप्लाई कर देते हैं, अप्लाई यहाँ पे करते हैं। और यहाँ से अब ये 16 साल का लड़का जो कि 16-17 साल की महज उम्र थी, कैसे सीक्रेट सर्विस में काम करने लगता है, कैसे स्पेशल फोर्सेस में भर्ती हो जाता है, इसको थोड़ा सा आप इस तरह से देख सकते हैं कि जब आर्मी की भर्ती का ये प्रोसेस चल रहा था, इस समय पर lucky bisht का सिलेक्शन जब हुआ, उसके बाद वो नागालैंड जाते हैं। नागालैंड उनका जाना होता है दिसंबर 2003 के अंदर। दिसंबर 2003 में नागालैंड जाना हुआ, वहाँ से वापस आते हैं और वापस आए ही थे कि सडनली उन्हें बुला लिया जाता है बैंगलोर साइकोलॉजी टेस्ट के लिए। ये बताया जाता है उन्हें कि बुलावा आ जाता है कि आपको बैंगलोर आना है सडनली, अभी नागालैंड से आए हैं, बैंगलोर क्यों आना है? क्योंकि साइकोलॉजिकल टेस्ट आपका होगा यहाँ पे। अब यहाँ एक अजीब चीज़ ये थी जो कि lucky bisht को भी पता चला बाद में, ये ऐसा क्यों था। अजीब चीज़ ये थी कि जितने भी स्टूडेंट्स लकी के साथ के जो कैंडिडेट्स थे उनमें से बहुत बहुत कम लोगों को यहाँ इस साइकोलॉजी टेस्ट के लिए बुलाया गया था, जिसमें lucky bisht भी शामिल थे। तो ये एक बड़ी ही अजीब सी चीज़ थी जिसने उन्हें चौंका दिया था। लेकिन ये बाद में जब बैंगलोर पहुँचते हैं उसके बाद साइकोलॉजिकल टेस्ट जो था वो वहाँ पे होता है। साइकोलॉजिकल टेस्ट के दौरान एक अफसर थे जो यहाँ पे lucky bisht से मिलते हैं और कहते हैं कि कभी सीक्रेट सर्विस के बारे में आपने सुना है?
तो lucky bisht ने कहा कि नहीं, मैंने सीक्रेट सर्विस ये जो वर्ड था ये इन्होंने यहाँ पे नहीं सुना था। तो अफसर ने कहा कि मेरा मतलब है इंटेलिजेंस के बारे में सुना है। तो कहते हैं हाँ बिल्कुल इंटेलिजेंस के बारे में सुना है। उसके बाद lucky bisht ने अपने पिता की बात को दोहरा दिया। उन्होंने कहा कि वो लोग जो कभी दिखते नहीं हैं, लेकिन अगर उनके इनपुट सही हों तो कभी भी वॉर हो ही ना, कभी वॉर ना हो। ये चीज़ जैसी बताई जाती है, इसके बाद में कुछ जो प्रोसेस था बताते हैं कि कुछ कॉन्फिडेंशियल प्रोसेसेस जो थे वो चलते हैं। इसके बाद 2004 अप्रैल का महीना था करीबन जब ज्वाइनिंग हो जाती है, और ज्वाइनिंग के बाद में सोलह से सत्रह साल का लड़का lucky Bisht Lakshman Singh, हाँ, सिंह बिष्ट स्पेशल फोर्सेज में यहाँ पे काम करने लगता है, और साथ ही साथ में कहा जाता है कि खुफिया एजेंसीज के लिए भी। दोस्तों, इस एपिसोड में आगे बढ़ने से पहले सिर्फ एक ज़रूरी अनाउंसमेंट आप लोगों के लिए। देखिए, स्टोरी टेलिंग, रिसर्च, कम्युनिकेशन का एक बहुत ही अच्छा कोर्स studyiq आपके लिए लेकर आया है। यहाँ पे आप इस कोर्स में सीखते हैं कम्युनिकेशन स्किल कैसी आपको इंप्रूव करनी है, कैसे अपनी रिसर्च को, अपनी इमेजिनेशन को ब्रॉड करना है, इंप्रूव करना है, क्रेडिबिलिटी कैसे सीख सकते हैं कंटेंट की, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ सिखाई जाती हैं। और ये कोर्स बहुत ही अफोर्डेबल रेट्स में आपके लिए अवेलेबल है। डिस्क्रिप्शन में जाके आप लिंक देख सकते हैं। साथ ही साथ UPSC, CSE के अगर आप IAS, IPS अफसर बनना चाहते हैं, बहुत सारे कोर्सेज, बहुत ही well design courses, structure courses, best faculties के साथ साथ में आपके लिए यहाँ पे अवेलेबल है studyiq की तरफ से। उन पर भी जाके आपको ये जो नीचे डिस्क्रिप्शन है वहाँ पे सारे लिंक मिल जाएंगे। उन पर भी आप अगर VJLIVE code लगाते हैं, इस कोड के साथ आपको एक मैक्सिमम discount तो मिलता ही है, अपनी तैयारी को आप मजबूत बनाते हो और हमारी बहुत सारी शुभकामनाएं आपको मिलती हैं। तो जल्दी से जल्दी जाइए, अपना discount लीजिए और अपनी तैयारी को मजबूत बनाइए। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं अपने एपिसोड में। ज्वाइनिंग के बाद ये जो ट्रेनिंग थी, ये ट्रेनिंग स्टार्ट हो जाती है। ट्रेनिंग चलती है अप्रैल 2004 से ये जो ट्रेनिंग शुरू हुई थी, इसके लिए इसराइल भी पहले जाना पड़ता है lucky bisht को। उसके बाद करीबन ढाई साल का समय बताया जाता है जब तक ये पूरी ट्रेनिंग्स चली, जिनमें स्नाइपर ट्रेनिंग थी, बेलगाम में कमांडो ट्रेनिंग थी, बेलगाम कमांडो स्कूल के अंदर NSG PSO personal security officer training थी, ठीक है। इसके बाद BDDS जो बॉम्ब डिस्पोजल ट्रेनिंग होती है वो थी यहाँ पे, पोस्ट ब्लास्ट स्टडीज़ की ट्रेनिंग थी और काउंटर इंसर्जेंसी की ट्रेनिंग थी। काउंटर इंसर्जेंसी जो ऑपरेशंस होते हैं इनकी ट्रेनिंग यहाँ पे दी गई थी lucky bisht को और बाकी उनके साथियों को। लेकिन इन सभी हार्डकोर ट्रेनिंग्स के इस पूरे प्रोसेस ने, इस पूरे ढाई से तीन साल का ये जो समय था, इस पूरे प्रोसेस ने lucky bisht को इनसाइड आउट बदल कर रख दिया था, उनकी पूरी पर्सनालिटी को बदल कर रख दिया था और जीवन की एक बहुत ही बड़ी सीख यहाँ पर देके ये ट्रेनिंग इनको गई थी। ये सीख थी, ये बड़ा लेसन था जो वो खुद कभी बताते हैं। वो कहते हैं कि जो तुम्हारा बुरा वक्त है उसको अपनी ताकत बना लो तो आप दुनिया जीत लोगे। ये जो एक सीख थी ये यहाँ से lucky bisht को मिली, जिसने आगे जाके उनके लाइफ में जो टर्न्स आने वाले थे, ट्विस्ट आने वाले थे, उसमें बहुत ज़्यादा साथ भी दिया है। अच्छा, अब ये जो करियर शुरू हो चुका था lucky bisht कई सारे अलग अलग मिशंस पर अलग अलग कंट्रीज़ में भी इनका जाना हुआ। उन्होंने अक्रॉस द ग्लोब कंट्रीज़ को ट्रेवल किया, पैरामिलिट्री फोर्सेस के लिए काम किया, आर्मी, असम राइफल्स के लिए, स्पेशल फोर्सेस के लिए काम करते रहे यहाँ पे। और इनका एक कोड नेम बना दिया गया था एजेंट लीमा। तो ये जो हमने आपको शुरुआत में बताया था एजेंट लीमा, ये एक और इनका नाम यहाँ पे ऐड होता है। साल 2008 आया और 26 नवंबर को आप सभी को याद होगा, हम सभी को हमेशा याद रहना ये चाहिए कि किस तरह से पाकिस्तान के 10 आतंकवादियों ने यहाँ भारत में मुंबई में अटैक किया था। तो ये जो 26/11 हमला हुआ था, इस समय पर पुलिस और एनएसजी स्पेशल फोर्सेज जो थी वो लगातार ऑपरेशन में लगी हुई थी एलिमिनेट करने के लिए, नैप करने के लिए, ख़त्म करने के लिए इन टेररिस्ट को।
यहाँ पे इस समय पे lucky bisht जो थे वो पीस कीपिंग के लिए गए हुए थे कांगो में। कांगो में थे और जब उन्हें इस बात की खबर चल, आ, पता चलती है कि यहाँ पे भारत में हमला हो गया, उन्होंने जज्बात, क्योंकि एक जो सैनिक होता है और जो एक फौजी, एक तरह स्पेशल फोर्सेस के जो शख्स होते हैं और कोई भी भारतीय हो, वो इस समय पर जज्बात अपने संभाल नहीं पाता। उन्होंने अपने जो सीनियर थे उनको बोला कि सर हमारी ज़रूरत हमारे देश में है, हमारी ज़रूरत वहाँ है, तो हमें वहाँ पर जाना चाहिए, हमें हम वॉलंटरी वहाँ पर जाना चाहते हैं। लेकिन ऑफिसर ने, सीनियर ऑफिसर ने समझाया और मोटिवेट किया एक तरह से कि एनएसजी वहाँ पे ऑपरेशन कर रही है और वो भरपूर पूरी अच्छी तरीके से एनएसजी अपना ऑपरेशन वहाँ पे सक्सेसफुल करेगी, आतंकवादियों को ख़त्म किया जाएगा, लेकिन आप लोगों की ज़रूरत इस समय यहाँ पे है और आपकी खासतौर पर ज़रूरत यहाँ है इस सिचुएशन को टैकल करने के लिए। ये समझा के यहाँ पे lucky bisht को रुकवाया जाता है। ये एक इंसिडेंट था। इसके बाद भारत में अगर आप देखें तो भारत आने के बाद जब ये भारत वापस आए, 2010 का वो साल था जब एनएसजी को ज्वाइन कर लेते हैं, नेशनल सिक्योरिटी गार्ड्स को ज्वाइन करते हैं। और इस पूरी सर्विस के दौरान सिक्योरिटी ऑफिसर कई बार ये सिक्योरिटी कवर एक तरह से प्रोवाइड करते थे, इनकी पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती थी भारत के कई बड़े बड़े नोटेबल इंडियन पॉलिटिकल लीडर्स को सिक्योरिटी प्रदान करने का। नरेंद्र मोदी जी जिसमें जब उस समय उस समय पर नरेंद्र मोदी सीएम थे गुजरात के, उस समय पर नरेंद्र मोदी की सिक्योरिटी में थे। राजनाथ सिंह जब होम मिनिस्टर थे उस समय उनकी सिक्योरिटी में रहे। आ, पंजाब के CM, former CM Prakash Singh Badal, Andhra Pradesh के जो फॉर्मर सीएम थे C CM N Chandrababu Naidu, former Assam CM Tarun Gogoi, ऐसे जितने भी बड़े बड़े जो नाम थे और साथ ही साथ जो बीजेपी के टॉप लीडर उस समय पे member of parliament L K Advani ji, Lal Krishna Advani ji, उनकी भी सिक्योरिटी कवर में लंबे समय तक lucky bisht यहाँ पे रहे थे। बेसिकली जहाँ जहाँ black cat cover Z plus security मिली थी टॉप पॉलिटिशियन को नोट, जो नोटेबल पर्सनालिटीज़ थी उनको, वहाँ पे उस सिक्योरिटी में lucky bisht का कई बार रहना हुआ है। तो ये सारी चीज़ें थी। इसमें ही एक किस्सा अगर आपको बताएं तो देखिए मोदी जी के साथ का एक किस्सा है कि जब सीएम थे मोदी जी और अहमदाबाद उनका जाना हुआ एक बार, तो अहमदाबाद विजिट के लिए करीबन एक घंटे का टूर होने वाला था, जिसमें लकी को काम मिला था, lucky bisht को, उनकी पूरी टीम को, कि आपको यहाँ पे इनके साथ में रहना है इस पूरे इवेंट में। सेफली उन्हें घर से, उनके गेट से जो उनका डोर स्टेप है वहाँ से लेकर जाना है और पूरे इवेंट के एक घंटे के बाद में वहाँ तक छोड़ने की जो इवेंट के बाद आपकी जो वो जिम्मेदारी है वो पूरी आपको मिलती है, ठीक है। लेकिन ये जो एक घंटे का इवेंट था ये करीबन सत्रह दिन का टूर बन गया ऑल ओवर इंडिया। पूरे इंडिया में घूमने के लिए, पूरे कंट्री में घूमने के लिए ये सत्रह दिन का एक टूर बन चुका था जो एक घंटे के लिए निकले थे। क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि पॉलिटिशियंस एक काम से निकलते हैं और वो वहाँ से चाहे किसी इमरजेंसी के चलते, चाहे किसी करंट हैपनिंग के चलते उन्हें जाना पड़ता है अलग अलग जगह। तो ये जो इवेंट था, ये जो पूरा एक घंटे का कार्यक्रम जो सत्रह दिन का पूरा टूर बन गया, lucky bisht इसमें नरेंद्र मोदी के साथ मौजूद थे और उनके पास सिर्फ एक जोड़ी कपड़े थे, सिर्फ एक आउटफिट था उनके पास, और उसी में उन्होंने पूरे सत्रह दिन यहाँ पे निकाले हैं। तो कई बार इस तरह की भी सिचुएशंस आ जाती हैं सिक्योरिटी फोर्सेस के ऑफिसर्स के और लोगों के सामने। lucky bisht बताते हैं कि जब नरेंद्र मोदी से पहले उनका मिलना हुआ तो उस समय पर मोदी जी जो थे वो काफ़ी ज़्यादा ये वो बिलीव नहीं कर पा रहे थे कि इनकी उम्र सिर्फ इक्कीस साल की है और इतनी कम उम्र में इन्होंने सिक्योरिटी फोर्सेस को, स्पेशल फोर्सेस को ज्वाइन कर लिया है। ये वो समझ नहीं पा रहे थे। और साथ ही साथ में वो बहुत ही ज़्यादा खुश थे इस बात से कि उनके जो पिता थे उन्होंने भी आर्मी में सर्व किया और जो ग्रैंडफादर थे वो तो वीरगति को भी प्राप्त हुए थे नाइनटीन सेवेंटी वन वॉर में। ये सब चीज़ें चलती हैं। अच्छा, इसके अलावा एक और बात देखिए, एक और जो आपको फैक्ट बताया जाए यहाँ पे कि नवंबर 2010 में जब यूएस प्रेसिडेंट बराक ओबामा का भारत का टूर था, भारत आना होता है, इस समय पर lucky bisht का बताया जाता है एक बहुत ही क्रूशियल रोल रहा था वहाँ पे सिक्योरिटी में। किस तरह से कि अमेरिकन स्नाइपर के साथ इन्हें अटैच किया गया था, अमेरिकन स्नाइपर के साथ और डेल्टा फोर्स के साथ भी इन्हें अटैच किया गया था। यहाँ पे बताते हैं कि जो मेन गोल था इन लोगों का वो था कि हैदराबाद हाउस में जब बराक ओबामा का भाषण, जो स्पीच थी उनकी, वो चल रही थी और काफ़ी उस पर पूरी दुनिया भर की निगाहें थीं उस दिन पे हैदराबाद हाउस में जब वो स्पीच थी उस पर स्पेशली, तो वहाँ पे ये इनकी जिम्मेदारी थी कि ये ऊपर स्नाइपर पोजीशन में थे और कोई भी उस बिल्डिंग से हैदराबाद हाउस के ऊपर अगर चाहे कोई भी रडार, कोई भी ड्रोन या कोई भी प्लेन किसी भी तरह का अगर आपको दिखता है, उड़ता हुआ नज़र आता है, आपको एट मोमेंट सेम टाइम पर उसको वहाँ पे गिरा देना है। तो ये यहाँ पे बताते हैं कि डेल्टा फोर्स के मैथ्यू जिन के साथ, मैथ्यू, मैथ्यू जिन के साथ ये यहाँ पे अटैच थे और एक तरह से अमेरिकन स्नाइपर के साथ इन्हें अटैच किया गया था और यहाँ पे इनका काम था कि कोई भी प्लेन अगर दिखे उसको हाल के हाल आपको नीचे गिरा देना है, कोई भी अगर ड्रोन वगैरह दिखता है। लेकिन एनएसजी में सिर्फ डेढ़ साल हुआ था, ये 2010 में ज्वाइन किया है और 2010 के शुरुआती दौर में ज्वाइन किया है। एक से डेढ़ साल करीबन एनएसजी, एनएसजी में यहाँ पे होता है और एक बड़ा टर्न जो था वो lucky bisht का सडनली उनकी लाइफ में जो एक बड़ा टर्न जो आने वाला था और वो उनका इंतज़ार कर रहा था। तो हुआ कुछ इस तरह का था कि इंटेलिजेंस एजेंसीज़ को, हमारी आईबी और रॉ को, आरएनडब्ल्यू को, यहाँ पे ये खुफिया इन्फॉर्मेशन इस तरह की थी, इंटेल उनके पास में थे कि उत्तराखंड स्टेट के दो टॉप गैंगस्टर्स हैं ऐसे, राजू परगई और अमित आर्या, इन दोनों का इन्वॉल्वमेंट है नेपाल में डी कंपनी के साथ, हाँ, जो इलीगल आर्म्स डीलिंग है उसके अंदर ये लोग आर्म्स डीलिंग कर रहे हैं। साथ ही साथ ये भी पता था कि कई सारे मर्डर्स में पहले से इन्वॉल्व थे, एक्सटॉर्शन करते थे और यहाँ तक कि आने वाली पॉलिटिक्स को भी ये उत्तराखंड स्टेट के अंदर कुछ उसमें बड़ा कुछ करने वाले थे। इस बात की जानकारी यहाँ पे थी, बड़े पैमाने पर उसमें कुछ करने ही वाले थे। और ये भी पता था कि नेपाल के अंदर जो पहले मिर्ज़ा दिलशाद, जो मिर्ज़ा दिलशाद बेग जो नेपाल पार्लियामेंटेरियन था, उसका जो एक डी कंपनी के साथ, दाऊद के साथ जो एक नाता था, जो वो आर्म्स डीलिंग वहाँ से करवाता था, उस नेक्सस को भी ये दोबारा से एक्टिव करने लगे थे। तो ये चीज़ें यहाँ पे सामने थी और ये इंटेलिजेंस एजेंसी के पास सूचना भी थी इस चीज़ की। अच्छा, ये भी बताया जाता है कि राजू परगाई के बारे में कि एक समय पर उत्तराखंड में आ, कहा जाता था कि रमेश बम्बैया नाम का एक ऐसा गैंगस्टर था जिसके खौफ से उत्तराखंड थर-थर कांपता था। लेकिन सेम यही चीज़ रमेश बम्बैया के बाद में राजू परगाई के लिए भी यूज़ होने लगी थी, उसके लिए भी कहा जाने लगा था कि ये बहुत ही ड्रेडेड गैंगस्टर यहाँ पे है। अब ये साल ये करीबन आ गया था 2011। इस समय पर आप देखिए कि lucky bisht कहाँ पे थे। ये वो साल था, ये वो समय था जब lucky bisht लाल कृष्ण आडवाणी के सिक्योरिटी कवर में मौजूद थे। वो वहाँ पे सिक्योरिटी कवर में उनके अपने रिस्पॉन्सिबिलिटी अपनी अदा कर रहे थे। सडनली उन्हें 15 दिन की इमरजेंसी लीव पर जाना पड़ता है। अब ये यहाँ से समझिएगा कि सडनली 15 दिन की इमरजेंसी लीव पर जाना पड़ता है lucky bisht को।
इन्हीं दिनों में उत्तराखंड में राजू परगई, ये जो टॉप गैंगस्टर थे राजू परगई और अमित आर्या, इनके साथ में क्या हो रहा था कि इन्हें एक शख्स मिलता है और ये शख्स जो था उसने बताया कि मैं आज तक जो आपने आर्म्स डीलिंग की है वो आपने नेपाल के ज़रिए की है, इस बार मैं आपको पंजाब के ज़रिए, मेरे कुछ लिंक्स हैं चंडीगढ़ के अंदर, तो मैं आपको वहाँ से जो आर्म्स डीलिंग है वो इस बार करवाता हूँ, तो आप मेरे साथ अगर चलना चाहें चल सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें यहाँ बताई जाती हैं। अब अमित आर्या और ये जो राजू परगाई थे, ये दोनों के दोनों मान जाते हैं। ये लोग चंडीगढ़ जाने वाले थे दो से तीन दिन के स्टे के लिए और इन्होंने करीबन एक लाख बीस हज़ार रुपये लेकर अपने घर से निकल गए थे। फोर्ड गाड़ी थी जहाँ तक मेरा मानना है, और ये इसके साथ ही एक लाख बीस हज़ार रुपये लेकर यहाँ से निकलते हैं। और जो तीसरा शख्स था वो भी इनके इस वक्त साथ में था, मौजूद था, जिसने इन्हें डील पूरी ओवरऑल बताई थी। तो ये बेसिकली वहाँ पे डील करने वेपन्स के लिए जा रहे थे। कार से निकलते हैं, कार की ड्राइविंग सीट पर अमित आर्या था जो गाड़ी चला रहा था, ड्राइविंग सीट के पास वाली सीट पे राजू परगाई बैठा था और पीछे वो तीसरा शख्स बैठा हुआ था। ये गाड़ी जैसे ही भोवाली रोड के, उत्तराखंड में ही भोवाली रोड के श्याम खेत के पास जैसे ही पहुंचती है, तो यहाँ पे जो तीसरा शख्स था पीछे, उसने कहा अमित आर्या से कि गाड़ी को रोको और मुझे टॉयलेट के लिए मुझे बाहर जाना है। तो इसने ये रीज़न यहाँ पे अपना दिया। वो शख्स जो था तीसरा शख्स, ये बाहर जाता है और कुछ देर बाद वापस आता है। अमित आर्या की विंडो पर, उसके जो ड्राइविंग सीट की विंडो थी उस पर नॉक करता है। नॉक किया, जैसे ही विंडो डाउन आती है, जैसे ही विंडो नीचे आती है, शीशा नीचे आता है, इस तीसरे शख्स ने यहाँ पे बहुत ही करीब से इन दोनों को शूट कर दिया था। एक गोली चलाई गई थी और तीसरे शख्स ने यहाँ पे जो शूट किया था उसमें एक गोली चलाई गई थी, लेकिन एक ही गोली से दोनों गैंगस्टर, दोनों टॉप गैंगस्टर्स की यहाँ पे मौत हो चुकी थी। ये चीज़ कैसे हुई, ये एक बहुत ही बड़ा सवाल यहाँ पे खड़ा कर देता है आके कि आखिर ये कैसे हुआ होगा। इसके बाद 5 सितंबर 2011 अगला ही दिन जो था, जो उत्तराखंड पुलिस थी वो भोवाली के शाम खेत में इस जगह पे पहुंचती है। जो गाड़ी थी उसके अंदर दोनों की डेड बॉडीज़ रखी हुई थी, डेड बॉडीज़ पड़ी थी। वहाँ पे पुलिस को 32 बोर की पिस्टल का एक खोखा मिलता है, साथ ही साथ में मिलता है एक होलिस्टर। होलिस्टर को देखते हुए, उस बत्तीस बोर की पिस्टल के खोखे को देखते हुए, और पुलिस ये जान चुकी थी कि ये बहुत ही ज़्यादा किसी ट्रेंड शख्स का काम है। इन सब के बाद पुलिस ने क्या किया कि पंद्रह दिन की इमरजेंसी लीव पर आए हुए, पंद्रह दिन की छुट्टियों पर अपने घर आए हुए lucky bisht के घर जाती है और डबल मर्डर के चार्ज में उनके घर जाके उन्हें अरेस्ट कर लेती है। ये सडनली ये सारी चीज़ें ऐसी हुई कि तीन दिन तक उन्हें विदाउट कस्टडी जेल में भी रखा गया, विदाउट कस्टडी पुलिस ने अपने पास में रखा। लोगों का कहना था कि ये जो उत्तराखंड के दो टॉप गैंगस्टर्स थे, दो बड़े गैंगस्टर्स थे, इनको एजेंट लीमा ने यहाँ पे मारा है, क्योंकि एक गोली से दो लोगों को मारना सिर्फ उसी का काम हो सकता है। ये लोगों का यहाँ पे कहना था, ये सुर्खियाँ बनने लगी थी। और ये भी मानना था लोगों का कि एजेंट लीमा ही lucky bisht है, एजेंट लीमा जो है वो ही lucky bisht है। लकी को करीबन चार साल तक जेल में रखा जाता है। बहुत ही एक कठिन समय जो था उस समय पर उनके सामने से यहाँ से निकला। ग्यारह बार जेल ट्रांसफ़र किए जाते हैं। अब आप ये समझिएगा यहाँ पे कि ग्यारह बार ग्यारह बार जेल ट्रांसफ़र किए गए चार साल के अंदर, चार बार जजेस को बदला गया अलग अलग। ये जो ओवरऑल मामला था ये इस तरह से चलता है कि बाद में नैनीताल डिस्ट्रिक्ट कोर्ट जो थी, बाद में जाके lucky bisht को उन्होंने क्लीन चिट भी दे दी और 11 मार्च 2015 को उनको रिहा भी कर दिया जाता है, रिलीज़ कर दिया था। मतलब चार साल तक इनको जेल में यहाँ पे रखा गया और ये बताया गया नैनीताल डिस्ट्रिक्ट कोर्ट की द्वारा कि due to lack of evidence हम यहाँ पे lucky bisht को छोड़ रहे हैं। लेकिन अब सवाल सबसे बड़ा यहाँ पे खड़ा हो जाता है कि जब एविडेंस ही नहीं थे तो फिर चार साल तक रखा क्यों गया जेल में? क्यों ग्यारह बार जेल ट्रांसफ़र किए गए? क्या उन ग्यारह जेलों में अलग अलग जगह कहीं पे कोई मिशंस चल रहे थे कि जब जब 2015 में जाके वो ग्यारह जेलों के मिशंस ख़त्म हुए उसके बाद lucky bisht को रिहा कर दिया गया? तो ये कई सारे जो क्वेश्चंस थे, सवाल थे, वो यहाँ पे खड़े हो जाते हैं। जिस हॉलिस्टर के लिए lucky bisht को पकड़ा गया था, तो हॉलिस्टर अगर आप लोगों ने भी आप आ, देखा हो तो ऑनलाइन कई बार मिल जाता है, ऑनलाइन ईजिली अवेलेबल है इस समय पर हॉलिस्टर, अगर किसी को भी लेना हो तो। कैसे एक हॉलिस्टर के और बत्तीस बोर की उस पिस्टल के खोखे पर lucky bisht को यहाँ पे गिरफ्तार किया गया था? कई सारे सवाल यहाँ खड़े हो जाते हैं। साथ ही साथ में ये भी सवाल खड़े होते हैं कि आखिर क्यों ग्यारह जेल किसी कैदी की ट्रांसफ़र करनी पड़ी? यहाँ भी क्या कोई मिशन पे lucky bisht गए हुए थे? और क्या ये जो इंसिडेंट हुआ था जिसमें उन्हें पकड़ा गया, ये भी किसी मिशन के तहत कराया गया था एजेंसीज के द्वारा? कई सारे सवाल हैं। खैर 2015 में जेल से निकलने के बाद बताया जाता है कि lucky bisht ने दोबारा से अपना उसी साल में स्पेशल फोर्सेस को फिर से ज्वाइन किया और फिर चार साल करीबन काम करने के बाद 2019 में रिज़ाइन कर दिया था। अब यहाँ पे सवाल फिर से खड़ा होता है कि आखिर इन चार सालों में क्या lucky bisht ने बहुत सारे ऑपरेशन किए हैं और अलग अलग किन किन ऑपरेशन में वो शामिल थे? क्या वो दोबारा से आ, कुछ अलग ऑपरेशन में देश के बाहर गए थे या देश के अंदर ही करने वाले थे? क्योंकि इन चार सालों में अगर आप देखें तो काफ़ी सारी बड़ी चीज़ें हुई हैं देश में। Uri attack, Pathankot attack, Balakot air strike, Pulwama attack. तो यहाँ पे lucky bisht का क्या क्या रोल रहा था जब इसको हमने जवाब इसका दिया है पाकिस्तान को, उन टेररिस्ट को, तो क्या यहाँ पे कुछ बड़ा रोल रहा था? और इन चार सालों में आखिर आखिर जो lucky bisht थे वो कहाँ थे? तो बड़ा सवाल यहाँ पे खड़ा हो जाता है। lucky bisht एजेंट लीमा, इनके बारे में बताया जाता है कि नेपाल इनका बहुत ही ज़्यादा एक सेंट्रिक जो एरिया था, रीजन था, वो रहा था। मतलब नेपाल में काफ़ी ज़्यादा एक्टिव रहे थे काम पे अपने करियर के दौरान में। और यहाँ से रिलेटेड भी इसी टाइम पे, इसी टाइम पीरियड में, ये जो 2015 से 19 के बीच की बात है, यहाँ पे इस टाइम पीरियड में एक और इंसिडेंट इस एरिया से भी निकल के सामने आता है। आपको अगर पता होगा तो 2016 में पाकिस्तान ने भारत के कुलभूषण जाधव को अरेस्ट कर लिया था, पकड़ लिया था, ये बताते हुए कि ये भारत के खुफिया एजेंट हैं, ये आर एन डब्ल्यू में काम करते हैं, रॉ के लिए काम करते हैं। तो पाकिस्तान ने यहाँ पे कुलभूषण जाधव को अरेस्ट कर लिया था 2016 में। इसी के अगले साल क्या हुआ था कि 2017 के अंदर पाकिस्तान आर्मी के एक retire lieutenant colonel Habib Mohammad Habib Zahir थे। मोहम्मद हबीब ज़ाहिर जो थे वो आईएसआई के लिए काम करते थे, ठीक है। किसी डील के चलते इन्हें स्पेसिफिकली एक शख्स के द्वारा बुलाया गया था लुम्बिनी में, नेपाल के अंदर। और लुम्बिनी नेपाल में जाने के लिए ये पहले नेपाल पहुंच जाते हैं काठमांडू एयरपोर्ट पे, और काठमांडू एयरपोर्ट से ये पूरी तरह से गायब हो चुके थे और आज तक किसी को नहीं पता कि लेफ्टिनेंट कर्नल मोहम्मद हबीब ज़ाहिर आखिर है कहाँ।
तो ये जो चीज़ थी, पाकिस्तान ने इसके बाद आरोप ये लगाना शुरू कर दिए थे कि नेपाल के अंदर ये जो हमारे लेफ्टिनेंट कर्नल को जो रिटायर्ड लेफ्टिनेंट कर्नल था आईएसआई में जो काम करता था, इसको जो यहाँ से गायब कराया है, इसमें भारत का पूरा पूरा हाथ है। और ये इसलिए कराया गया है क्योंकि कुलभूषण जाधव के बदले इन्होंने हमारे उसको सज़ा ना मिली कुलभूषण जाधव को, इसलिए इन्होंने हमारी खुफिया एजेंसी, ये जो भारत की खुफिया एजेंसी है, इन्होंने ये चीज़ कराई हुई है। तो लेफ्टिनेंट कर्नल हबीब को उठा लिया है। lucky bisht का इन्वॉल्वमेंट आकर कहाँ कहाँ रहा है, ये एक बहुत बड़ी मिस्ट्री है। एक तरह से ऐसा लगता है कि कई जगह पे उनका अलग अलग जगह रहना हुआ है, क्योंकि अगर 2019 के बाद की भी उनकी लाइफ की बात करें तो उसमें भी कई सारे सवाल सामने खड़े हो जाते हैं, वो भी कोई नॉर्मल लाइफ नहीं है। आप अगर देखें तो 2019 के बाद कई बार फायरिंग फील्ड पे देखा गया है, कई बार स्पेशल फोर्सेज के प्रोग्राम्स में भी देखा गया है। इंडियन फिल्म इंडस्ट्री में सडनली 2019 में जब इन्होंने रिज़ाइन किया है तो उसी समय इंडियन फिल्म फिल्म इंडस्ट्री के अंदर दाखिल हो जाते हैं। दाखिल होने के बाद में एज अ राइटर वहाँ पे दाखिल होते हैं। तीन वेब सीरीज़ लिख चुके हैं, एक फिल्म लिख चुके हैं। हुसैन जैदी बहुत ही बड़े क्राइम जर्नलिस्ट, बहुत ही बड़े पत्रकार और काफ़ी उनका बड़ा नाम है, शानदार नॉवेल्स लिखते हैं। हुसैन जैदी ने लकी की लाइफ के ऊपर एक पूरी अपनी नॉवेल लिख दी है, पैरामाउंट ने उसे पब्लिश भी किया है। तो ये काफ़ी बड़ी चीज़ें हैं कि सडनली उस जगह, उस फिल्म इंडस्ट्री में जहाँ पे जाने के लिए हज़ारों लाखों लोग जो हैं वो हर दिन मुंबई में उतरते हैं, वहाँ पे काम करने के लिए आते हैं, लेकिन उनके उनका कुछ नहीं हो पा रहा है। यहाँ पे lucky bisht जो हैं सडनली उनको तीन साल के अंदर ग्यारह प्रोजेक्ट्स हैं ऐसे बॉलीवुड के अंदर जिन पे वो काम करने वाले हैं। ये भी चीज़ सामने आती है। तो आखिर ऐसा कैसे है? अगर आप अलग बड़ी बड़ी पर्सनालिटीज़ को देखें, जब ये बुक रिलीज़ हुई थी इसके बाद बलूचिस्तान की नाइला कादरी वो उनकी बुक प्रमोट कर रही हैं। यहाँ पे अगर पूर्व दिल्ली पुलिस कमिश्नर नीरज कुमार वो उनकी बुक को प्रमोट कर रहे हैं। तो काफ़ी सारे सवाल खड़े होते हैं और जब भी lucky bisht का नाम आता है तो काफ़ी लोग डिबेट में लग जाते हैं, अलग अलग बातें करते हैं। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि जो स्पेशल फोर्सेस के और जो फोर्सेस के आर्मी के लोग होते हैं, एजेंसीज़ के लोग होते हैं, वो कई बार लोगों को समझ नहीं आते, उनको लोग मिस्ट्री बन के रह जाते हैं और उनके ऊपर कई सारे सवाल भी लोग खड़े करते हैं। तो ये सारी चीज़ें सामने आती हैं। लेकिन मुद्दे की बात एक ये है कि जो यूथ को यहाँ पे सीखना चाहिए lucky bisht की एक लाइफ से, जो उनके उतार चढ़ाव रहे, उसमें उन्होंने कैसे उनको टैकल किया, कैसे हैंडल किया। जेल में रहने के बाद जो लोग कई बार टूट जाते हैं, वहाँ पे इतनी मुश्किल परिस्थिति में रहने के बाद भी उन्होंने कैसे बाहर निकल के दोबारा से ज्वाइन किया अपनी सर्विसेज को, उसके बाद रिज़ाइन करने के बाद इस समय बॉलीवुड में लगातार काम कर रहे हैं और बड़े काम कर रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये सिर्फ एक सीख के बल, बल पे हो रही हैं। एक वो सीख जो उन्होंने अपनी लाइफ भर में सीखी और जिसको वो क्या बताते हैं कि वो सीख ये थी कि convert your worst moments into sources of inspiration. Does not matter whether you are brave और not, what matters is आप लाइफ में किस हद तक हार नहीं मानते हैं। ये जो लाइन है दोस्तों, इस लाइन को ज़रूर याद रखिएगा कि क्योंकि जो भी आप लोग ये वीडियो देख रहे हैं और जितने भी लोग हैं, जितनी भी मिस्ट्रीज़ होती हैं ये सब ठीक है, चलता है, लेकिन एक जो सीखने लायक बात है वो ये है, और इसको आपको अपनी ज़िंदगी में ढाल लेना चाहिए कि आप किस हद तक हार नहीं मानते हैं। ये बहुत बड़ी बात है और ये आपको अपनी लाइफ में ढालना चाहिए, इस चीज़ को सीखना चाहिए। और उम्मीद है कि जल्द ही आपके जो जो सवाल हैं वो आप अपने कमेंट सेक्शन में ज़रूर भेजिएगा, क्योंकि जल्द ही lucky bisht जो है वो हमारे साथ हो सकता है कि पॉडकास्ट भी उनका एक आपके लिए यहाँ पे हम लेकर हाजिर होते हैं जल्दी से जल्दी। तो ये सब चीज़ें करते हैं। आप अपने क्वेश्चन जो हैं वो अलग से पूछ लीजिएगा कमेंट सेक्शन में, जो भी आपको lucky bisht से भी पूछने हो तो ये चीज़ें भी आप हमारे साथ साझा कर सकते हैं, पूछ सकते हैं। मुझसे मेरे सोशल मीडिया हैंडल पर मुझे अपने सवाल भेज सकते हैं। ये था आज का एपिसोड। आपकी बहुत दिनों से डिमांड आ रही थी इस एपिसोड के लिए, तो आज ये एपिसोड आप लेकर हाजिर थे और कई सारी इंटरनल इन्फॉर्मेशन थी यहाँ पे जो आपको आज हमने बताई हैं। उम्मीद है आपको एपिसोड अच्छा लगा होगा। अपने सवाल जो हैं वो ज़रूर पूछेगा, lucky bisht से पूछेगा अपने सवाल, और साथ ही साथ में अगले बार वो जो हमारे साथ में पॉडकास्ट होगा उनका, उसमें आप उनके सवालों के जवाब भी आपको मिलेंगे बिल्कुल। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।
study iq ias अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।